Hello guys welcome back to my channel My Honest Opinion के एक नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे Netflix पर रिलीज हुई मूवी ब्लड एंड गोल्ड के बारे में। कैसी है ये मूवी, आपको देखनी चाहिए या नहीं, इसी पे आज हम बात करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए ये वीडियो शुरू करते हैं। ब्लड एंड गोल्ड ये मूवी Netflix पे 26 मई को हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में रिलीज की जा चुकी है और मैंने अभी अभी इस मूवी को देख के फिनिश किया है। ये मूवी एक वॉर एक्शन ड्रामा मूवी है जो कि 1945 के वर्ल्ड वॉर टू के समय की कहानी है। बात करें इस मूवी की स्टोरी के बारे में तो वर्ल्ड वॉर टू का अंत होने वाला है और जर्मन सिपाही हेनरिच जो कि अपनी आर्मी को छोड़ के भाग जाते हैं क्योंकि वो अपनी बेटी से मिलना चाहते हैं और जर्मन आर्मी उनको भगोड़ा मान के फांसी दे देती है। लेकिन वहीं पे एंट्री होती है इस मूवी की हीरोइन की, जिसका नाम है एलिसा, जो कि हेनरिच की मदद करती है और उसे बचा के अपने घर ले जाती है। लेकिन नाजी आर्मी गोल्ड की तलाश कर रही है जो कि उस लड़की के ही गांव में है। वो आर्मी उस गांव में आ जाती है जहां पे एलिसा से उनकी मुलाकात होती है और नाजी आर्मी एलिसा और उसके भाई को अपनी हिरासत में ले लेते हैं और हेनरिच एलिसा को बचाने के लिए काफी कोशिश करते हैं और इस बीच में जो लड़ाई होती है भाई साहब, इस मूवी की यूएसपी है। एक्शन लाजवाब है। इसी बीच में गोल्ड की तलाश में नाजी आर्मी के साथ साथ कुछ और ग्रुप्स भी लगे हुए हैं। स्टोरी में गोल्ड की तलाश की वजह से कहानी जो और भी इंटरेस्टिंग हो जाती है। बात करें एक्टिंग के बारे में तो सभी किरदारों ने एक्टिंग अच्छी की है। एक्शन लवर्स को ये मूवी पसंद आएगी। बात कर लेते हैं कैसी है ये फिल्म, आपको देखनी चाहिए या नहीं और क्या मिलेगा आपको इस मूवी में। भाई लोग, अगर आप खून खराबे वाली मूवीज पसंद करते हैं तो ये मूवी आपको पसंद आएगी और ये गोल्ड का सस्पेंस इस मूवी में डाला गया है वो भी आपको अंत तक मूवी के साथ बांधे रखेगा। इस मूवी में कहीं कहीं पर कॉमेडी भी यूज की गई है जो कि आपको पसंद आएगी। जैसे जैसे मूवी आगे बढ़ती जाएगी एक्शन और भी बेहतर होता चला जाएगा। मूवी की एंडिंग भी आपको सरप्राइज करेगी, जिसको देख के शायद आपकी हंसी न रुके। कि मूवी आपको पूरा समय अपने साथ बांधे रखेगी, आपको कहीं पे भी बोर नहीं होने देगी। फैमिली के साथ ये मूवी आप देखना अवॉइड ही करें क्योंकि कुछ सीन इसमें ऐसे हैं जो आपको दिक्कत दे सकते हैं। बाकी मूवी को वर्ल्ड वॉर टू के समय का बताया गया है। इसे मूवी देखते हुए हमें एहसास भी होता है कि ये मूवी 1945 की होगी। बाकी बात करें अगर इस मूवी की आईएमडीबी रेटिंग की तो वो है 6.6 आउट ऑफ 10। मेरी रेटिंग रहेगी 7 आउट ऑफ 10। मेरी तरफ से ये मूवी आप सभी को रिकमेंड है, आप इस मूवी को एक बार तो जरूर देख सकते हैं। अगर आपको माय ऑनेस्ट ओपिनियन का ये एपिसोड अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी ही और वीडियो के साथ हम आपसे मिलेंगे बहुत ही जल्द। तब तक के लिए थैंक यू.
Audio Jungle.